नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में मैं प्रशान्त आप सभी का स्वागत करता हूँ IPL 2021 के तूसरे मैच में चन्ने सूपर किंग्स और डली कैपिटल्स के टीम आमने सामने थी इस मुकाबले में कप्तान रिशाप पंतने टॉस जीता और चन्ने को पहले बल्लेबाजी थमा दी चन्ने की शुरवात अच्छी नहीं रही थी और तीसरे ओवर तक दोनों ओपनर वापस पविलियन लौट चुके थे लेकिन इसके बाद चन्ने सूपर किंग्स के चन्ना थाला यानी सुरेश रहना ने अपना दमखम एक बार फिर दिखाया और बता दिया कि क्यों IPL के तेरवे सीजन में चन्ने सूपर किंग्स ने उन्हें मिस किया आपको दढ़ें, IPL 2021 के अपने पहले ही मैच में सूरेश रहना ने कोहराम मचा दिया जी हाँ, CSK के अनुभवी खिलाडी सूरेश रहना ने IPL के चौदवे सीजन के अपने पहले ही मैच में दमदार पारी खेली बाया हाथ के बलेबाय सूरेश रहना ने महज 32 गेंदो पर 3, 4 चौकों और 4 छकों की मदद से अपना अर्दशा तक पूरा किया इस दोरान उनका स्ट्राइक रेट 150 से ज्यादा का था सूरेश रहना ने छक्के के साथ अपने IPL करियर का 49 वा अर्दशा तक पूरा किया सूरेश रहना शुरुवात से ही लह में नजर आ रहे थे और उन्होंने आरश्विन के अलावा दिली कैपिटल्स के दूसरे स्पिनर अमित मिशरा को भी जम कर आड़े हाथ हो लिया आपको दाते हैं सूरेश रहना ने 23 महीने के बाद इंडियन प्रीमियर लीग यानि IPL में वापसी क्योंकि पिछले साल यूई में खेले गए IPL में वो नहीं खेल पाए थे लेकिन इस साल उन्होंने पिछले साल की कमी को पूरी तरीके से धोडाला है सूरेश रहना ने IPL में वापसी करते हुए दिली कापिटल से खिलाब 36 गेंदों में तीन चौको और चार चको की मदद से 54 रनों की तूफानी पारी खेली चार नंबर पर बैटिंग करने उतरे सूरेश रहना ने एक बर फिर साबित कर दिया कि वो चन्ने सूपर किंग्स की बैटिंग लाइनप की जान है नंबर तीन और नंबर चार पर सूरेश रहनाग रेकॉर्ड काफी शानदार है शायद यही वज़ा है कि उनको मिस्टर IPL भी कहा जाता है फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही तमाम स्पूर्ट सब्डेट के लिए बने रहे हैं वन इंडिया के साथ